खबरों की शुरुआत सबसे पहले बड़ी खबर के साथ करते हैं। Deheradhun से खबर, जहाँ पर पिस्टलबाज विधायक प्रणव चैंपियन की अब BJP से छुट्टी हो गई है। पहले निष्कासित किया गया था, अब पार्टी ने विधायक को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। विधायक को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया। चैंपियन ने नशे में रिवॉल्वर और बंदूक लहराई थी। उत्तराखंड और उत्तराखंड निवासियों को भी गाली निकाली थी। बड़ी और अहम खबर आपको बता दें, चैंपियन ने नशे में रिवॉल्वर और बंदूक लहराई थी और कुछ दिनों पहले उनका ये वीडियो viral हुआ था, आपने देखा भी था। उत्तराखंड और उत्तराखंड निवासियों को भी गाली निकालते हुए नजर आ रहे थे, आप शब्दों का इस्तेमाल करते नजर आ रहे थे और अब पार्टी उन पर सख्त होती नजर आ रही है। कारण बताओ नोटिस उन्हें दिया गया है। बड़ी खबर आपको बता दें, ये वीडियो आप देख सकते हैं और ये एक विधायक है जिन्हें जनता ने चुना है और कुछ इस प्रकार से डांस करते हुए, पिस्टल लहराते हुए उनका ये वीडियो viral हुआ था। इतना ही नहीं बल्कि उत्तराखंड और उत्तराखंड वासियों को अपशब्द भी इनकी ओर से कहे जा रहे थे। आप देखिए कितने सारे हथियार इन्होंने हाथों में पकड़े हुए हैं और कहीं ना कहीं अपने पद का रुतबा यहाँ पर दिखाते नजर आ रहे हैं। इस वीडियो का आप देखिए और अब इस वीडियो पर संज्ञान लिया है पार्टी के द्वारा, कारण बताओ नोटिस जो है जारी कर दिया गया है। BJP से छुट्टी होती नजर आ रही है। उत्तराखंड और उत्तराखंड निवासियों को अपशब्द विधायक के द्वारा कहे गए थे। इन तस्वीरों को भी हम आपको दिखा रहे हैं, लेकिन बड़ी खबर आपको ये बता दें कि पिस्टलबाज विधायक प्रणव चैंपियन की अब BJP से छुट्टी हो चुकी है। हालाँकि पहले उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था, इससे पहले भी उनकी कई वीडियोस जो है ऐसी ही viral हुई थी। पार्टी ने विधायक को पार्टी से बाहर का रास्ता अब दिखा दिया है और साथ ही विधायक को कारण बताओ नोटिस भी दिया गया है। हालाँकि वो विधायक है, जनप्रतिनिधि है, जनता ने उन्हें चुना है, बावजूद उसके ऐसी वीडियोस का सामने आना बेहद शर्मनाक है। बड़ी खबर आपको हम बता दें, उत्तराखंड और उत्तराखंड निवासियों को भी अपशब्द कहते नजर आ रहे थे। विधायक जी हाथों में पिस्टल लहराते हुए, बंदूकें लहराते हुए, मस्ती में डूबे हुए नजर आ रहे थे। मादक पदार्थों का सेवन भी उनकी ओर से किया जा रहा था। अब ये वीडियो भी काफी ज्यादा viral हुआ था। पार्टी ने विधायक को पार्टी से अब बाहर का रास्ता दिखा दिया है। संज्ञान लेते हुए विधायक को कारण बताओ नोटिस भी जारी किया गया है। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, Deheradhun से वीडियो viral हुआ था पिछले से पिछले दिन, आप लोगों ने देखा भी होगा। ये वही वीडियो है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक जनप्रतिनिधि हैं, जनता ने बड़े विश्वास के साथ अपनी समस्याओं को सुनने के लिए, उनके समस्याओं के निदान के लिए इन विधायक जी पर भरोसा जताया था। और ये विधायक जी आप देख सकते हैं कि हवा में हथियार लहराते नजर आ रहे हैं और जमकर अपने समर्थकों के साथ ठुमके लगाते भी नजर आ रहे हैं। लेकिन शायद उन्हें उस समय ये मालूम नहीं होगा कि उनका ये वीडियो गले का फांस उनके लिए बनता हुआ नजर आएगा, क्योंकि अब पार्टी ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया है और कारण बताओ नोटिस भी जारी किया गया है।
तो वहीं चैंपियन के मुद्दे पर ही BJP प्रदेश महामंत्री अनिल गोयल ने हमारे ब्यूरो चीफ राव शफात अली से खास बातचीत की। आइए आपको सुनवाते हैं।
से पार्टी को मुसीबत में डालने वाले BJP विधायक कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन को आखिरकार पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखाई दिया। इस मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं प्रदेश महामंत्री अनिल गोयल साहब। सर, निष्कासन की प्रक्रिया की गई है और पहले तीन महीने से वो निष्कासित चल रहे थे, लेकिन अब सुना है कि आपने अनिश्चित काल के लिए उनको निष्कासित किया है।
देखिए, इसमें निश्चित तौर पे उनके एक दो वीडियो viral हुए हैं जो कि स्वीकार्य योग्य नहीं है। पार्टी अनुशासन के नाम पर बहुत गंभीर है, लगातार इस तरह की चर्चाएँ थी। पहले इसी विषय पर उन्हें तीन महीने के लिए निलंबित किया गया था और अब एक नोटिस हम लोगों ने जारी किया है कि आपको क्यों ना पार्टी से निष्कासित कर दिया जाए। दस दिन का टाइम उन्हें दिया गया है अपने वक्तव्य के लिए और मुझे लगता है कि अगर उनके पास कुछ कहने को नहीं है तो हम राज्य स्तर पर, जैसा कि प्रदेश अध्यक्ष जी का निर्देश है, उन पर ये कार्रवाई करने जा रहे हैं। केंद्र सरकार से प्रभारी महोदय भी इस विषय पर काफ़ी चिंतित और गंभीर हैं और उन्होंने स्थायी निलंबन की अनुशंसा के लिए केंद्र को उसे भेजा है। मुझे लगता है कि एक जिम्मेवार जनप्रतिनिधि होने के नाते, एक विधायक होने के नाते इस तरह का आचरण, इस तरह की व्यवस्था गलत है। पब्लिक के हम पब्लिक के प्रति जवाबदेह हैं और पार्टी इस तरह के किसी भी गैर उसको किसी भी अनुशासन से संबंधित विषय पर किसी भी कंप्रोमाइज़ के मूड में नहीं है।
ऐसा क्या डर है कि प्रदेश कमेटी निष्कासित नहीं कर पा रही है? प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश महामंत्री के उच्च स्तर पर आपने ये पूरी डिटेल्स भेजी है।
कोई डर नहीं, कोई डर नहीं है,
एक वीडियो में वो खुलेआम गाली देते हैं उत्तराखंड को, अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या कुंवर प्रणव पार्टी से ज्यादा ऊँचे हो गए, पार्टी बोनी नजर आ रही है?
इसीलिए नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। उनकी अगर आप उस नोटिस को देखेंगे उसमें क्लियर यह है क्यों ना आपको निष्कासित कर दिया जाए। अगर इस विषय पे कुछ आपको कहना है तो दस दिन के अंदर देखिए, एक न्यायिक प्रक्रिया है, कल को वो उस विषय पर कोई वीडियो viral झूठा हो जाता है, कोई और चीज़ हो जाती है, उनको कहने का मौका नहीं देंगे तो कल को कोर्ट कचहरी का सिस्टम रहता है। मेरा मानना यह है कि अगर उनसे दस दिन का टाइम निष्कासन उनका ऑलरेडी हुआ हुआ है, तीन महीने की उस पर है, केंद्र के उस पर हमने स्थायी निष्कासन के लिए आ, उसको भेजा है, यहाँ उनको नोटिस दिया है, दस दिन का मामला है।
तो प्रदेश नेता कह रहे हैं कि कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन को 10 दिन का नोटिस दिया गया है जवाब के लिए, हालाँकि वो पहले से ही निष्कासित चल रहे हैं। कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ राव शफात अली, Khabrain Abhi Tak, Deheradhun.
तो विधायक कुंवर प्रणव चैंपियन के वीडियो viral होने के बाद सियासत अभी भी जारी है। BJP के दूसरे विधायकों ने कहा कि इस वीडियो ने सभी नेताओं को शर्मिंदा किया है। जनप्रतिनिधियों के आचरण को लेकर BJP विधायक केदार सिंह रावत से खास बातचीत की हमारे संवाददाता राव शफात अली ने।
खानपुर से BJP विधायक कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन की विवादित वीडियो viral हुई तो जनता सोचने पर मजबूर हो गई कि क्या विधायक का आचरण ऐसा होता है। इसी मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए BJP विधायक केदार सिंह रावत जी मौजूद हैं। रावत जी, आप भी विधायक हैं और कुंवर प्रणव सिंह भी विधायक हैं, लेकिन एक विधायक हाथ में शराब का गिलास, तमंचे लहरा करके उत्तराखंड को गाली देता हो, क्या ये आचरण अच्छा है?
देखिए, जनप्रतिनिधि के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। कई उसके सीमाएँ होती हैं, मर्यादाएँ होती हैं और आचरण भी जो है उस तरह से होना चाहिए जो समाज को हम जो एक उसका प्रतिबिंब जाए, उसका लोग अनुसरण करें। मैं समझता हूँ कि वैसे भाई प्रणव जी तो काफ़ी उदात्त विचारों के व्यक्ति हैं पहले से, लेकिन एक व्यक्ति की सार्वजनिक जीवन होता है, एक व्यक्तिगत जीवन होता है, तो व्यक्तिगत जीवन जो है सब पर्दे में होना चाहिए, वो समाज के सामने नहीं आना चाहिए। और जिस तरह का आचरण वो <laughs> व्यक्तिगत जीवन में जैसा ये viral हुआ है वीडियो, मैं समझता हूँ ये तो अच्छा आचरण नहीं कहा जा सकता किसी भी दृष्टि से। और इसमें निश्चित रूप से जो प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं, समाज की आ रही हैं, प्रदेश के लोगों की आ रही हैं, वो स्वाभाविक हैं। इस तरह का आचरण जो है वो अच्छा आचरण नहीं कहा जा सकता।
बिल्कुल नहीं कहा जा सकता। एक विधायक है, वो कह रहे हैं कि उनकी निजी ज़िंदगी है और वो रात के टाइम में एक पार्टी से आए थे इसलिए एंजॉय कर रहे थे। क्या विधायक को ऐसे एंजॉय कर, करना चाहिए हाथों में पिस्टल लेकर के?
नहीं, ये तो मैं, मैं समझता हूँ कि ये तो अद्भुत तरीका एंजॉय करने का है। और देखिए, एंजॉय देखिए सब प्रत्येक व्यक्ति जो है मानव है और मानव सुलभ कमियाँ सब में स्वाभाविक हैं। लेकिन मैं पहले ही निवेदन कर चुका हूं कि हम लोग जो जनप्रतिनिधि हैं, जनता के चुने हुए नुमाइंदे हैं, हमारी बहुत मर्यादाएं और बहुत सीमाएं होती हैं। हमें हर आचरण, हर बात को जो है वो बहुत मर्यादित ढंग से करना पड़ता है, अपने ऊपर अंकुश रखना पड़ता है, अपनी इच्छाओं को जो है मारना पड़ता है, स्वयं को कुर्बान करना पड़ता है, काफ़ी कुछ पब्लिक के उसको देखते हुए, स्वभाव को देखते हुए। तो मैं ये नहीं समझता कि इस तरह का भी जो है एंजॉय होना चाहिए।
क्या कहना चाहेंगे, क्या नसीहत देना चाहेंगे सर?
देखिए, उनको आचरण में सुधार लाना चाहिए, वरना अगर उनको किसी भी व्यक्ति को अगर सार्वजनिक जीवन में रहना है तो उसको जो है समाज की अपेक्षाओं के अनुरूप जो है अपना आचरण करना चाहिए। और अगर भाई सार्वजनिक जीवन में नहीं रहना है तो व्यक्तिगत तो व्यक्ति कई किस्म के व्यक्ति जो है संसार में हैं, दुनिया में है, तो अपना व्यक्तिगत जीवन जिए।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। जी हाँ, तो जनप्रतिनिधि का आचरण बेहुदा और अभद्र नहीं होना चाहिए, ये कहना है दूसरे विधायकों का। कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ मैं राव शफात अली, Khabrain Abhi Tak, Deheradhun.